हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका Dani Designs में। सो, आज हम करेंगे belt wali shalwar ki cutting. ठीक हो गया फ्रेंड्स। उसके लिए हमने इस तरीके से डबल फोल्डिंग का कपड़ा लिया, ठीक है। देन उसके बाद हम इसे इस तरीके से ऐसे डबल फोल्डिंग कर देंगे, ठीक हो गया फ्रेंड्स। ये हमारे बड़े अर्श का कपड़ा है, ठीक है। अगर छोटे का भी हो तो सेम यही मेथड यूज़ होगा, ठीक होगा फ्रेंड्स। ये इस तरीके से आपने कपड़े को अच्छे तरीके से डबल फोल्ड कर लेना, बीच में कुछ सलोट वगैरह ना हो। देन उसके बाद छः इंच का ऊपर से बेल्ट का गैप छोड़ते हुए हम सबसे पहले इसकी लेंथ का निशान लगा लेंगे, ठीक हो गया फ्रेंड्स, जो कि हमने चालीस इंच रखी है, ठीक हो गया। देन उसके बाद हम नीचे जो सा पांचा पट्टी है उसका निशान लगा लेंगे। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, इस तरीके से जो सा आपने लेंथ का निशान लगाया था उसी को आपने इस तरीके से स्ट्रेट कर लेना है, ठीक है। देन उसके बाद हमारा साढ़े सात इंच पे पांचा है तो हम एक इंच फालतू गैप छोड़ के साढ़े आठ इंच पे इस तरीके से ऐसे निशान लगा लेंगे, ठीक होगा फ्रेंड्स। ये हमारे नीचे पांचे की मार्किंग होगी। देन उसके बाद ये जो ऊपर का घेरा है हम उसकी मार्किंग करेंगे, ठीक है। ये हमने तेईस इंच रखा है, ये देख लें फ्रेंड्स एक साइड से। देन उसके बाद इसके आसन का निशान लगाएंगे, सेम वही छः इंच के ऊपर बेल्ट का पीस छोड़ के सतारह इंच पे हमने आसन का निशान लगा लिया है, ठीक हो गया फ्रेंड्स। देन उसके बाद हमने जो उनसे पाँचे के निशान लगाया होगा उसे आसन के निशान के साथ इस तरीके से अटैच कर लेना है, ठीक है। ये जो सी भी शेप आएगी आपकी स्ट्रेट आनी चाहिए, ठीक होगा फ्रेंड्स। देन उसके बाद ये जो सा आसन का निशान लगाया होगा वहाँ से हम इसकी कटिंग करना स्टार्ट कर देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। ये फ्रेंड नीचे पांचे से हम इसके साथ साथ जो सा निशान लगा होगा वहाँ से कटिंग कर रहे हैं, लेकिन आपने इसका नीचे दबाव फोल्डिंग का छोड़ना है क्योंकि हमारा जो कपड़ा कम था इसलिए हमने नीचे से इसका दबाव कोई नहीं छोड़ा, ठीक हो गया फ्रेंड्स। आप इसका कपड़ा छोड़ लीजिएगा, ठीक है। ये हमारी बेल्ट वाली जो सी नीचे की Shalwar है उसकी कटिंग हो चुकी। अगर ये Shalwar को आप kaliyon wali shalwar या kudho wali shalwar जिसे कहते हैं वो बनाना चाहते हैं तो उसके लिए सेम इसी तरीके से कटिंग होगी, ठीक है। उसके लिए सिर्फ ये होगा कि यहाँ से जहाँ से फोल्डिंग होगी वहाँ से सात सात इंच पे ऊपर भी और नीचे भी आपने ऐसे निशान लगा लेने हैं, ठीक है। देन इन निशानों को ऐसे स्ट्रेट कर लेना है, ठीक है। चाहे तो आप इसे काट के आपस में अटैच कर सकते हैं या इसी के ऊपर किनारे की सिलाई लगा सकते हैं, ठीक होगा फ्रेंड्स। देन उसके बाद हम इस तरीके से जो हमारा बेल्ट होगा उसकी कटिंग करेंगे, ठीक है। उसके लिए हम बेल्ट का लेंथ का निशान लगाएंगे जो कि हम लगाएंगे नौ इंच पे, ठीक हो गया फ्रेंड्स, क्योंकि तीन इंच की हमारी बेल्ट की फोल्डिंग आएगी और छः इंच जो हमारा एक्चुअल लेंथ है, ठीक हो गया फ्रेंड्स। देन उसके बाद हम इस तरीके से इसकी लेंथ ले लेंगे जो कि हमारी है ट्वेंटी नाइन, ठीक हो गया फ्रेंड्स। सेम इसी तरीके से आपने ऊपर से जो सी मार्किंग की होगी उसे स्ट्रेट कर लेना और साइडों की जो सी मार्किंग होगी उसे स्ट्रेट करके आपने कटिंग कर लेनी है। मैं किसी वजह से वीडियो नहीं बना सकता। सेम इसी तरीके से आपने मार्किंग करके तो इसकी कटिंग कर लेनी है, ठीक हो गया फ्रेंड्स।